डियर स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम exercise 12D को शुरू करेंगे। इसमें हमें जो हमारी शेप्स होती हैं पैरेललोग्राम, रोम्बस, रेक्टेंगल, स्क्वायर, इनके बारे में स्टडी करना है। एक और होती है हमारे पास काइट, वो भी आएगा इसमें। तो पहले इनकी प्रॉपर्टीज़ मैं आपको समझाता हूँ, फिर इस एक्सरसाइज को शुरू करेंगे। अब सबसे पहले होता है पैरेललोग्राम। पैरेललोग्राम क्या होगा, पहले हम शेप्स बनाते हैं। पैरेललोग्राम होता है इस तरह से। इसमें ये जो साइड है, सामने वाली साइड है, ये इसके बराबर और ये साइड इसके बराबर होती है। तो पहली चीज़ आपको ये याद रखना है, अपोजिट साइड्स आर इक्वल। इनको नोट कर लेना है जो जो मैं आपको बताऊं। फिर नेक्स्ट जो है, पैरेललोग्राम के जो सामने वाले एंगल हैं, ये एंगल इसके बराबर होता है और ये एंगल इसके बराबर होता है, ठीक है। फिर जो है इसमें एक चीज़ और जो है वो क्या है कि डायगोनल एक दूसरे को बाइसेक्ट करते हैं लेकिन बराबर नहीं होते हैं। ये बात ध्यान देनी है। ये डायगोनल, एक डायगोनल बड़ा होगा और ये डायगोनल छोटा होगा, लेकिन ये बाइसेक्ट करते हैं। बाइसेक्ट का मतलब क्या है कि जहाँ पे ये काटते हैं इस तरफ से ये डायगोनल इधर वाले के बराबर, मतलब आधा आधा कर देते हैं एक दूसरे को, और इधर वाला हिस्सा इसके बराबर। ये आपको ध्यान रखना है। फिर जो है उसके बाद एक शेप आती है हमारे पास रोम्बस। रोम्बस होता है जिसकी चारों साइडें बराबर। रोम्बस क्या होता है? जिसकी चारों साइडें बराबर। स्क्वायर की भी चारों साइडें बराबर होती हैं, लेकिन इनमें फ़र्क है। स्क्वायर के सारे एंगल 90 डिग्री के होते हैं, लेकिन रोम्बस में ऐसा नहीं है। रोम्बस में एक डायगोनल बड़ा होता है और एक डायगोनल छोटा होता है, ठीक है। और ये जो है डायगोनल, एक बात आपने ध्यान देनी है, रोम्बस और स्क्वायर इनके डायगोनल जो होते हैं ना, वो एक दूसरे को 90 डिग्री पे काटते हैं। मतलब जहाँ पे ये काटते हैं वहाँ चारों एंगल 90 के होते हैं, और ये भी इसी तरह से 90 के एंगल पे कट करता है। तो अगर आपको पूछा जाए कि ऐसी शेप बताओ जिसके diagonals are bisect each other at 90 degree या फिर एट राइट एंगल, डायगोनल जो है एक दूसरे को राइट एंगल पे बाइसेक्ट करते हों, तो वो शेप होगी या तो रोम्बस या फिर स्क्वायर, ठीक है। बाइसेक्ट करते हैं लेकिन 90 डिग्री पे करने वाले दो शेप हैं, रोम्बस और स्क्वायर। जो हमने दूसरा पढ़ा है पैरेललोग्राम, इसके डायगोनल बाइसेक्ट तो करते हैं लेकिन 90 डिग्री पे नहीं। ऐसे ही रेक्टेंगल के डायगोनल बाइसेक्ट तो करते हैं लेकिन 90 डिग्री पे नहीं, ठीक है। उसके बाद जो चीज़ें ध्यान देनी है रोम्बस में कुछ चीज़ें रह गई जो बता देता हूँ मैं आपको। एक तो चारों साइडें बराबर होती हैं, फिर एक डायगोनल छोटा एक बड़ा होता है, लेकिन एक दूसरे को 90 डिग्री पे बाइसेक्ट करते हैं, ठीक है। और एक इसमें भी जो हमें ध्यान देना है वो है कि सामने वाले एंगल इसके भी बराबर होते हैं, अपोजिट एंगल आर इक्वल. और जो साइडें होती हैं वो तो पैरेलल होती ही हैं, पैरेलल साइड इस तरह से, ठीक है। पैरेललोग्राम में भी ये एक्स्ट्रा बन गया, ये साइड इसके पैरेलल भी है और बराबर भी है, ये साइड इसके पैरेलल भी है और बराबर भी है। उसके बाद एक होता है काइट, तो काइट वाला सम आएगा हमारे पास तब बता दूंगा, लेकिन उसकी शेप आपने ध्यान दे देनी है थोड़ी सी। वो इस तरह से एक साइड से दो साइडें छोटी होती हैं ये वाली, और ये बराबर भी होती हैं, और इधर वाली साइडें लंबी होती हैं और ये भी आपस में दोनों बराबर होंगी, ठीक है। उसके बाद इसका एक डायगोनल ये होता है और एक इस तरह से होता है, और इसके डायगोनल भी एक दूसरे को 90 डिग्री पे कट करते हैं, ये आपको ध्यान देना है। उसके बाद इसमें ये साइड इसके बराबर होती है, ये वाली साइड इसके बराबर होती है, ठीक है। डायगोनल बराबर नहीं होते हैं लेकिन एक दूसरे को 90 डिग्री पे बाइसेक्ट कर देते हैं, ठीक है। उसके बाद ये जो एंगल होता है ये इसके बराबर होता है और ये एंगल <coughs> इसके बराबर नहीं होता, सिर्फ एक पेयर जो है वो बराबर होता है, ये सामने वाला, ये आपको नोट रखना है। अब हम एक्सरसाइज शुरू करते हैं हमारी। इसमें जो है फर्स्ट है हमारा the adjacent sides D A and A B of parallelogram A B C D are 3 centimetre each. मतलब हमें क्या बताया गया, एडजेसेंट साइड्स जो हैं ए डी या फिर डी ए और A B, parallelogram A B C D की 3 सेंटीमीटर हैं। State the measurement of all side, सभी साइड्स की। What is another name for the figure. तो इसमें हमें क्या करना है, एक तो पैरेललोग्राम बनाना है ए बी सी डी, तो ये शेप आपने बनानी है ए बी सी डी। याद रखना है जब भी आपको नाम लिखना हो किसी भी क्वाड्रिलेटरल का तो वो सर्कल में लिखना है ए बी सी डी, इस तरह से सर्कल बनना चाहिए। उसके बाद अब हमें जो साइड्स बता रखी हैं D A, D A side है ये वाली, है ना, तो ये है 3 सेंटीमीटर और ए बी भी 3 है। तो अब हमें पूछा गया कि सभी साइड्स की मेजरमेंट लिख दो भाई, तो कैसे लिख देंगे फिर हम, हमें एक चीज़ पता है जो मैंने बताई थी कि पैरेललोग्राम की सामने वाली साइडें बराबर होती हैं, तो ए बी साइड 3 है तो डी सी भी कितनी हो जाएगी, 3 हो जाएगी।
ए डी तीन है तो सामने वाली भी तीन हो जाएगी। अब ये अगर हम नोट करें तो ये पैरेललोग्राम जो है वो तो क्या बन गया, रोम्बस बन गया। क्यों बन गया रोम्बस? क्योंकि सारी साइडें ही बराबर दिखाई दे रही हैं हमें, तो इसीलिए हमसे ये क्वेश्चन किया गया what is another name for the figure. तो हम लिखेंगे अनदर नेम इज रोम्बस। ठीक है, हम लिख देंगे A B is equal to B C is equal to C D is equal to D A is equal to three centimetre. ठीक है, और another name is rhombus. Next है two adjacent sides of parallelogram are equal and included angle is right angle, what is the specific name for the figure. अब ध्यान देना है, हमें बोल रखा है अभी पैरेललोग्राम है। अब वो कैसा पैरेललोग्राम है जिसकी सब, अ, एडजेसेंट साइड, पहले मैं आपको बता देता हूँ क्या होती हैं। अपोजिट साइड तो बोलते हैं, जैसे ये साइड हमने ले ली, इसकी अपोजिट बनेगी ये सामने वाली, लेकिन एडजेसेंट होती हैं ये और ये। इस लाइन की एडजेसेंट कौन सी होंगी, ये लाइन और ये लाइन एडजेसेंट होती है, बिल्कुल साथ वाली जो टच कर रही हैं। अब ये एडजेसेंट जो बता रखा है उन्होंने कि इस लाइन की एडजेसेंट जो है वो इसके बराबर है, मतलब चारों साइडें बराबर हैं, तो शेप तो बननी चाहिए रोम्बस। ठीक है, चारों साइडें बराबर रोम्बस। लेकिन साथ में एक चीज़ बताया गया, included angle is a right angle, तो ये जो एंगल है वो नब्बे डिग्री के हैं। अब नब्बे डिग्री के हैं तो लाइन तो सीधी होती है, नब्बे डिग्री तो सीधा होता है बिल्कुल, तो रोम्बस की बजाय ये शेप बन जाएगी स्क्वायर। ठीक है, बात समझ आई। पहले हमें बोला गया पैरेललोग्राम है, लेकिन उसकी साइड बराबर कर दो, तो साइड बराबर करेंगे पैरेललोग्राम की तो वो रोम्बस होता है, लेकिन अगर एंगल भी नब्बे के कर दिए तो वो रोम्बस की जगह बन जाएगा स्क्वायर। तो इसका आंसर हम देंगे square. Fill in the blanks, next fill in the blanks करने हमें, if the diagonal of quadrilateral bisect each other, अगर डायगोनल जो है बाइसेक्ट करते हैं, सिर्फ हमें एक ही चीज़ बता रखी है भाई डायगोनल बाइसेक्ट करते हैं, तो आपने इसका आंसर देना है पैरेललोग्राम। क्या आंसर देना है, पैरेललोग्राम। उसके बाद नेक्स्ट है if the diagonal of quadrilateral bisect each other. अब देखो यहाँ तक तो पैरेललोग्राम की डेफिनेशन है, लेकिन अगर लिख दिया एट राइट एंगल तो हम क्या लिख देंगे इसको, रोम्बस, क्योंकि मैंने आपको बताया था कि डायगोनल बाइसेक्ट जो करते हैं नब्बे डिग्री के ऊपर वो करते हैं रोम्बस के। फिर जो है next, if the diagonal sorry in a square, एक स्क्वायर के अंदर dash angle are equal, square के अंदर कितने एंगल इक्वल होते हैं, सभी के सभी, क्योंकि सभी नब्बे डिग्री के होते हैं, तो इसमें लिखेंगे in a square all angle are equal and all sides are equal, so it is called रेगुलर क्वाड्रिलेटरल। अब आपको याद रखना है जिसकी सारी साइडें बराबर हों उसको रेगुलर भी बोला जाता है। क्या बोला जाता है? रेगुलर। उसके बाद नेक्स्ट है in a rhombus dash angle are equal and dash sides are equal. Rhombus में सभी साइड्स जो हैं वो बराबर होती हैं, लेकिन एंगल कौन से बराबर होते हैं? एंगल होते हैं सामने वाले। ये एंगल इसके बराबर, ये एंगल इसके बराबर, तो इनको बोला जाता है अपोजिट एंगल। तो हम लिखेंगे in a rhombus opposite angle are equal and all sides are equal. Next है the adjacent sides of parallelogram are seven centimetre and ten centimetre. Adjacent side हमें दे रखी है सेवन और टेन, तो हम इसको कैसे सॉल्व करेंगे? हमें बताना क्या है इसमें पेरीमीटर। पेरीमीटर कैसे बताएंगे? देखो ये साइड है टेन सेंटीमीटर, ये सेवन है, तो सामने वाली टेन हो जाएगी और इसके सामने वाली सेवन हो जाएगी। पेरीमीटर की डेफिनेशन आपको याद रखनी है, सम ऑफ ऑल साइड, कोई भी शेप हो उसकी सभी साइडों को जोड़ दो तो वो पेरीमीटर बन जाता है। तो इसका पेरीमीटर क्या बन जाएगा? Ten plus seven plus ten plus seven, तो ये बन जाएगा हमारा थर्टी फोर सेंटीमीटर। इस तरह से इसको सॉल्व कर देना है आपने। नेक्स्ट है एफ पार्ट में है the ratio of sides of a parallelogram four is to five. अब रेशियो हमें दे रखी है, जब भी रेशियो दे रखी हो तो आपने क्या करना है, उसके साथ एक्स लगा के इसको लेट कर लेना है। जैसे फाइव एक साइड हो जाएगी फोर एक्स, एक हो जाएगी फाइव एक्स। अब सामने वाली साइड तो बराबर होती ही हैं, तो ये फाइव एक्स और ये हो जाएगी फोर एक्स। अब हमें जो पेरीमीटर गिवन है वो है फिफ्टी फोर, तो पेरीमीटर मैंने आपको बताया सम ऑफ ऑल साइड्स, तो सभी साइडों को प्लस कर दो, five x plus four x plus five x plus four x is equal to fifty four. अब इनको प्लस कर दो एक बार, five four nine nine eighteen, तो eighteen x is equal to fifty four. तो एक्स की वैल्यू कितनी आएगी, एटीन इधर मल्टीप्लाई में है, इधर जाएगा डिवाइड में, तो एटीन थ्री जा फिफ्टी फोर। अब एक्स की वैल्यू हमें पता चल चुकी है, तो हम जो है साइड आसानी से बता सकते हैं। कैसे बता सकते हैं, जो हमने साइड लेट की है फोर एक्स है और एक्स की जगह थ्री है, तो फर्स्ट साइड हो जाएगी four into three twelve, next side हो जाएगी फाइव इंटू थ्री फिफ्टीन, तो फर्स्ट साइड आ जाएगी ट्वेल्व और नेक्स्ट साइड आ जाएगी फिफ्टीन। इस तरह से आपको इसको सॉल्व करना है। नेक्स्ट सम जो है हमारा, नेक्स्ट है a rhombus has Dash pair of parallel side. Rhombus में कितनी पैरेलल साइड होती हैं, कितने पेयर। अब रोम्बस जो होता है इस तरह से होता है। साइड पैरेलल कौन सी होती है, एक ये साइड आपस में पैरेलल होंगी और ये साइड आपस में पैरेलल। तो टू पेयर जो होते हैं, एक पेयर ये और एक पेयर ये पैरेलल होता है। नेक्स्ट है the diagonal of rhombus bisect each other. Rhombus की मैंने आपको बताया था कितने पे करते हैं, राइट एंगल पे, 90 डिग्री पे। तो इसमें हम भरेंगे bisect each other at right angle. Next है a rhombus has all its dash equal, तो सारी साइड इक्वल होती हैं, तो इस डैश में हम भरेंगे sides. A rhombus has all its sides equal. Next आएगा the if the diagonal of a quadrilateral bisect each other at right angle, the quadrilateral is dash और ए डैश। अब मैंने आपको शुरू में बताया था कि राइट एंगल पे किस किस के डायगोनल बाइसेक्ट करते हैं, एक तो रोम्बस के करते हैं और एक स्क्वायर के करते हैं। तो इस डैश में हम भरेंगे क्वाड्रिलेटरल इज रोम्बस और ए स्क्वायर। इस तरह से आपने इसको कंप्लीट करना है। नेक्स्ट फोर्थ सम जो है हमारा, फोर्थ में हमें सिंपल क्वेश्चन है, in a rhombus A B C D, rhombus है A B C D, A C is equal to A B, A C और ए बी बराबर हैं। State the measure of angle D, angle D का मेजर हमें बताना है, ये वाला ध्यान दो, ये रोम्बस हमें बना के दे रखा है, तिरछा बना के दे रखा है। इसमें हमें बताया गया ए बी और ए सी, ए सी लाइन है ये और ए बी लाइन है ये। अब ये दोनों बराबर हैं। एक चीज़ तो आपको पता है भाई, चारों साइडें बराबर होती हैं, ये, ये, ये और ये, ये तो आपस में बराबर है ही। अब हमें एक चीज़ बता दी गई कि ये जो अंदर वाला, सॉरी, ये जो डायगोनल है, ये जो डायगोनल है ये इसके बराबर है, तो इसका, और ये लाइन जो है वो इसके बराबर है, तो इसका मतलब ये जो ट्रायंगल है वो इक्विलेटरल ट्रायंगल है। और इक्विलेटरल ट्रायंगल क्या होता है, जिसकी तीनों साइडें बराबर हों। और इक्विलेटरल ट्रायंगल जो है उसके सारे एंगल जो हैं वो 60 डिग्री के होते हैं, ये हमें ध्यान रखना है। कितने डिग्री के होते हैं, 60 डिग्री के। तो हम जो है क्या लिखेंगे यहाँ पे, पहले हम लिखेंगे because A C is equal to A B, because A C is equal to A B, so ये जो लाइन है वो ए बी के बराबर है और ए बी जो है वो किसके बराबर है, बी सी के। इसलिए A B C and A C D are equilateral triangle. और इक्विलेटरल ट्रायंगल लिखने के बाद आपको लिखना है all angles of equilateral triangle are of measure 60 degree. सभी एंगल 60 डिग्री के होते हैं। फिर आपको लिखना है, अब ये एंगल डी जो है ये हमसे पूछा गया तो हम लिखेंगे angle D is equal to 60 degree. और दूसरा जो है वो थोड़ा ध्यान दो, वो पूछा गया है बी ए डी, मतलब ये पूरा एंगल बताओ। अब आपको क्या नोट रखना है, ऊपर एक इक्विलेटरल ट्रायंगल है तो ये 60 डिग्री का हो गया, नीचे भी एक इक्विलेटरल ट्रायंगल है तो ये भी 60 का हो गया, तो टोटल हो जाएगा ये 120 डिग्री का। लेकिन आपने लिखना कैसे है, angle B A D is equal to angle D A C, D A C plus angle B A C. अब ये डी ए सी ऊपर वाला भी 60 का है और ये नीचे वाला भी 60 का है, तो टोटल हो जाएगा 120। तो इस तरह से आपने बताना है, डी हो जाएगा वो 60 डिग्री का, बी ए डी हो जाएगा 120 डिग्रीज का। नेक्स्ट क्वेश्चन है काइट से रिलेटेड। तो काइट के बारे में पहले मैंने कुछ बताया था आपको, अब थोड़ा और बता देते हैं क्या है इसमें। काइट में ये लाइन जो है इस लाइन के बराबर होती है, ये इधर वाली लाइन इस लाइन के बराबर होती है, ये जो डायगोनल है ये डायगोनल आधा आधा जो है वो बराबर होगा, लेकिन दूसरा डायगोनल छोटा और बड़ा होगा। नेक्स्ट है कि सारे एंगल यहाँ पे 90 डिग्री के होते हैं। नेक्स्ट है ये एंगल इसके बराबर होता है। नेक्स्ट है ये आधा एंगल नीचे वाले आधे एंगल के बराबर होता है। ठीक है, ये सारी बातें आपको नोट रखनी है। अब हम first question, is A D is equal to A B, क्या ए डी और ए बी बराबर है? तो हम आंसर देंगे यस, ये लाइन इसके बराबर होती है। Is D C is equal to B C, तो ये भी आपस में बराबर होती हैं। फिर A D C congruent to A B C, A D C ये ऊपर वाली ट्रायंगल क्या नीचे वाली ट्रायंगल जैसी है? सेम है, बिल्कुल सेम है, है ना, सेम कॉन्ग्रेंट है, तो इसका आंसर भी हम देंगे यस। नेक्स्ट है, सिर्फ यस नो में आंसर देना है, एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं है। D O A, D O A Is equal to D O C, D O C. तो आपको ध्यान रखना है, हमसे पूछा गया क्या इधर वाला एंगल और इधर वाला एंगल बराबर है, तो बिल्कुल बराबर है, क्योंकि ओ पे बनने वाले सारे एंगल ही 90 डिग्री के होते हैं। नेक्स्ट है D A O, D A O ये ऊपर वाला, बी ए ओ नीचे वाला, तो ये भी बराबर है। नेक्स्ट है D C A B C A, D C A B C A, तो यहाँ पूछा गया हमसे इधर वाला ऊपर वाला और नीचे वाला, तो ये भी बराबर हैं। तो सबके आंसर जो है वो येस में ही देने हैं हमें। नेक्स्ट इस काइट में से पूछा गया हमसे कि is A D O is equal to A B O, A D O is equal to A B O, तो ये भी बराबर है क्योंकि पूरा एंगल बराबर है तो इसका हाफ भी आपस में बराबर होगा, इसका आंसर यस आएगा। नेक्स्ट है डी ए ओ, तो ये भी बी ए ओ, तो ये भी आपस में बराबर है, ये हाफ इस हाफ के बराबर। नेक्स्ट कॉन्ग्रेंट हमसे पूछा गया है ए ओ बी और ए ओ डी, तो ये भी, तो ये भी कॉन्ग्रेंट है क्योंकि दो एंगल इन इस ट्रायंगल के दो एंगल आपस में बराबर हैं, इसलिए ये कॉन्ग्रेंट है। तो रीज़न देने की जरूरत नहीं है, सिर्फ येस नो में आंसर देना है। नेक्स्ट है ए ओ बी और ए ओ डी, तो ये एंगल 90 के, ये मैंने शुरू में ही आपको बता दिया, तो ये भी आंसर इसका यस ही आएगा। तो इस वीडियो में हमने कंप्लीट किए हैं एक्सरसाइज ट्वेल्व डी के सिक्स सम। नेक्स्ट जो है वो नेक्स्ट पार्ट में हम कंप्लीट करेंगे। Thank you.